हाई गाईज विल्कम तो माई यूट्यूब चैनल आज मैं आप लोगों को बताऊंगा बैंक निफ्टी में ट्रेड कैसे डालें और यह मैं बताऊंगा एंजल ब्रोकिंग के डीमेट अकाउंट में कि एंजल ब्रोकिंग में निफ्टी और बैंक निफ्टी के ट्रेड कैसे buy किये जाते हैं तो यह हमारे mobile का screen है तो सबसे पहले अपना angel broking का dmate account open कर लेंगे और जैसे कि आप लोग देख रहे हैं आपके समने angel broking का dmate account आ चुका है तो इसमें सबसे पहले एक watch list का option होता है फिर देन portfolio order order fund और research तो यह सारे अपने पास options मिल जाते हैं और हमें bank nifty में trade करने के लिए सबसे पहले अपने को जाना है यहाँ add an stock पे और simple सा जैसे आप कोई stock सर्च करते हो तो bank nifty में example के लिए हम लेके चलते हैं कि bank nifty का price क्या चल रहा है अभी अगर आप देखे तो bank nifty का जो hub price है total 39,000 रुपए चल रहा है जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं और अब मान लेजे हमें bank nifty में trade करना है तो हमें सबसे पहले यह पता होना चाहिए कि bank nifty में जो strike price जो गयरा होते हैं वो कैसे put करते हैं तो हम जैसे market 38,000 रुपए चल रहा है या फिर हम इस से उपर कभी strike price ले सकते हैं 38,200 38,300 जैसे उपर अगर जाएंगे call option के लिए तो अपने premium में जो है वो difference नजर आएगा जैसा कि मैं आगे करके आप लोगों को दिखाने वाला हूँ अब मान लेजे हमें bank nifty में trade करना है तो हम सबसे पहले अपना aid and stock पर click करेंगे और bank nifty का अगर market में price चलना 38,000 तो simple सा हम यहाँ पास डालेंगे 38,300 का हम ले रहे हैं 38,300 जैसे हमने 38,300 लिखा तो आप देखिए आपके सामने bank nifty 30 सितंबर 2021 CE 38,300 का और bank nifty 30 सितंबर PE 38,300 का तो आपको क्या लेना है CE लेना है या PE लेना है आपने कहां से research किया है आपको क्या मिला है तो इसको लेने के लिए हम यहाँ touch करेंगे तो यह देखिए जैसे ही हम touch करते हैं तो हमारा जो bank nifty 30 सितंबर का जो अपना premium है वो हमारे सामने aid हो चुका है जिसका price आपके सामने है 134.95 और एक चीज जब हम और बता देते हैं जिसे मालिज आपको put option लेना है हम 38,300 डालते हैं यह put हमारे सामने है इसमें भी click करेंगे ति यह हमारा put का भी आओ गया और जिसका price करेंट में चल रहा है 426 रुपए अब एक चीज और मैं बता देता हूं कि अपना जो यह 30 सितंबर लिखा है यह अपना एक weekly expiry होता है जो हर week का Thursday के दिन होता है और यह September मन्त हो गया और 2021 अपना year होगा और यह PE मतलब put हो गया मतलब हमने put की condition में stock लिया है sorry put की condition में अपना premium aid किया हुआ है तो जिसे 38,300 का हमने put किया तो उसका price premium जो होगा अलग होगा अगर 38,300 का हमने call aid किया है तो उसका price अलग होगा अब CE और PE में क्यार देखे जैसे अगर market उपर जाएगा तो हमारा CE का जो price है premium है वो उपर जाएगा ठीक है अगर हमारा market उपर गया है तो हमारा जो bank nifty में trade लगा हुआ है उसका price उपर जाएगा अगर market down आता है तो फिर हमारा put अगर हमने put buy किया है तो हमारा put उपर जाएगा market down जाएगा तो put उपर जाएगा market उपर जाएगा तो put down जाएगा और अगर कोई query हो angel broking से लेके कि हमें किस प्रकार से trade लगाना है nifty, bank nifty जिस अगर अभी हम nifty का भी आपको दिखा देते हैं यह nifty कितना चल रहा अपना 17,000 चल रहा है अब इसी प्रकार जैसे 17,000 सिदा सिदा हम उनका price लिख देते 17,700 अभी हमारे सामने 17,700 का call भी आ चुका है यह और 17,700 का put भी आ चुका है यह September मन्त का है अगर हम October पे जाएं तो आप देख पा रहे हैं 0,7 October 1st expiry का CE और PE और 14 मतलब 2nd expiry का CE और PE तो बस simple है अब इसको add करना है तो आपके सामने यह add हो गया और इसका जो भी premium चला है वो आपके सामने है तो हम इसको अभी CE वाले को एक बार buy करके दिखाते हैं कि कैसे buy करना है simple से यहाँ पास आपको click करना है तो यह buy वाले option पे click करना है तो यह पासबर्ट माग रहा है तो मैं पासबर्ट उटकर देता हूँ जिससे की मैं आप लोगों को आगे की चीजें भी दिखा सकूँ यह जैसे buy कैसे करना है अभी है 38-300 वाले पे click किया यह अभी open हुआ था पहले से यह call पे buy किया यह हमारे पास buy का option है और एक sale का option है हम buy वाले option पे click करते हैं lots यहाँ पास हमे number of lot put करने के लिए दे रहा है यह 25 जो है यह होता है lot size bank nifty का मतलब की 25 quantity मिलके एक lot बनाता है अगर हमें एक lot buy करना तो हम यह एक डालेंगे दो लेना है तो हम दो डालेंगे तीन लेना है तो तीन डालेंगे जैसा हम lot price डालेंगे उसके हिसाब से हमारा price required margin बताएगा यहाँ पास कि क्या margin आपका लगेगा जैसा कि example के लिए मा लेजे मैं एक lot डालता हूँ मतलब 25 quantity तो आप लोग देख रहे हैं कि हमारे इस strike price पे इस premium point पे 134 रुपए पे हमारा 3370 रुपए का अप्रोक्स margin लगेगा इतना fund हमारे डीमेट अकाउंट में होना चाहिए इसको बाई करने के लिए अब यह price का एक option है मतलब market में यह market का price जो है 334 अगर आप इस price को लेना चाहते हैं तो यहाँ आप market select करके ले सकते हैं अगर इस price को नहीं लेना चाहते हैं आप चाहते हैं कि मैं इसको 125 रुपए जब आए तब भाई करें तो 125 आप टाइप कर दो और limit में क्लिक कर दीजें तो जैसे market जब 125 पे आएगा तब आपकी चीजें भाई होंगी otherwise आपका call एक्जेक्यूट नहीं होगा और फिर हमारा जो एक और option प्रोड़क्ट टाइप आ जाता है intraday और carry forward intraday का मतलब होता है 9 बच के 15 मिनट से 3 बच के 30 मिनट तक इस बीच आपको position निकालनी पड़ेगी अगर नहीं निकालते हैं और आपका position intraday पे है तो आटो इसको राफ हो जाएगा और दूसरा यह carry forward carry forward मतलब आप nest मतलब जो Thursday है अगर आप आज Monday को आप trade करते हो तो Thursday तक आप hold कर सकते हैं और just यह हमने इंट्रडे किया और यहां पास बाइप आले पे option पे क्लिक कर देंगे और अगेन एक confirm बाइपे क्लिक कर देंगे तो यहां पास हमें क्या message हो रहा है derivative market is close क्योंकि हम आभी जो वीडियो बना रहे हैं वो market close है जब market open होगा तो आपकी चीजे place हो जाएगी तो ऐसे interesting जानकारी के लिए हमारे चैनल को subscribe करें share करें और कुछ और जानकारी चाहिए तो आप comment पर जरूर लिखें और मैं उसका reply दूँगा thank you friends